तो दोस्तों, क्या आप भी ये जानने में इच्छा रखते हैं कि मैंने अपने terrace garden पर बिना किसी खर्च के इतने सारे पॉट्स कैसे तैयार कर लिए? तो चलिए जानते हैं, क्योंकि जिस तरह से मैंने अपने टेरेस को terrace garden बना दिया चार महीनों की लगातार मेहनत के बाद, उसी तरह से अब मैं अपने ग्राउंड फ्लोर को भी गार्डन का लुक देने वाली हूँ और इसकी शुरुआत मैंने आज से ही कर दी है। जय श्री राधे दोस्तों, ये रहा मेरा terrace garden जो कि चार महीने पहले टेरेस की तरह दिखता था, पर जैसे जैसे समय बीतता चला गया मैंने अपने टेरेस को terrace garden बना दिया कुछ इस तरह से। और पूरे चार महीनों की लगातार मेहनत के बाद मुझे कुछ इस तरह का रिजल्ट मिला है। तो अब मैं सोच रही हूँ क्यों ना अपने ग्राउंड फ्लोर को भी गार्डन जैसा लुक दिया जाए, क्योंकि सब कुछ एक दिन में तो नहीं होता है, बट एक दिन जरूर होता है। इसीलिए अपने ग्राउंड फ्लोर को गार्डन जैसा लुक देने के लिए आज से मैं शुरुआत कर रही हूँ और डे बाय डे मैं अपने इस ग्राउंड फ्लोर में ऐसी ऐसी चीजों को ऐड करूंगी जिससे कि ये गार्डन में परिवर्तित हो पाए। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर अभी भी काफी सारी वेजिटेबल्स भी लगाई हुई और साथ में काफी सारे प्लांट्स भी लगाए, बट यहाँ पर फ्लावरिंग प्लांट्स और डेकोरेशन प्लांट्स की कमी है तो वो मैं पूरी करूँ। और साथ में छोटे मोटे पॉट्स जैसे मैंने अपने terrace garden पर बनाए उसी तरह से यहाँ पर भी बनाकर लगाऊंगी ताकि ये देखने में सुंदर सा लगे। तो चलिए फिर बिना देरी किए फटाफट से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सबको कहा कि जिस तरह से मैंने अपने terrace garden की शुरुआत की थी, मतलब zero budget से, क्योंकि तब मेरे पास पैसा बिल्कुल भी नहीं था और हाँ जी अभी भी नहीं है, बट फिर भी हौसला और हिम्मत दोनों हैं। इसलिए घर में जो भी बेकार चीज़ें मिली, सबसे पहले मुझे ये बेकार सा डिब्बा मिला, बीच में से कट करके कुछ घास वाली शेप्स ड्रॉ करके मैंने तैयार कर दिया सुंदर सा पॉट्स। हाँ जी, और साथ में होल्स भी निकाल रही है, एक दो नहीं पूरे चार। उसके बाद मिला ये बेकार सा डिब्बा जो कि धक्के खाता था, यहाँ वहाँ गिरता था, तो आ, मैंने इसे भी आज सही तरीके से यूज़ कर लिया, होल्स निकाल दिए, साथ में थोड़ी बहुत पेंटिंग कर दी। उसके बाद अभी रंग की थोड़ी कमी हो चुकी है तो मैंने सोचा येलो और वाइट को थोड़ा और ज़्यादा मिलाया जाए और साथ में तेल को ऐड किया जाए ताकि कलर की क्वांटिटी बढ़ जाए यार। उसके बाद ये वाली जो बाल्टी है, छोटी वाली पाँच लीटर वाली थी ये, तो ये ना धीरे धीरे करके टूट रही थी। तो मैंने माताश्री को कहा, तो फिर माताश्री कहते पूरी तरह से टूटने से पहले इसका जल्दी से इस्तेमाल कर ले ताकि ये टूट ना जाए। इसीलिए मैंने क्या किया, फटाफट से इस पर पेंट कर लिया और देखिए पेंट करने के बाद काफ़ी सुंदर सी लग रही है। और दो हार्ट शेप्स मैंने इस पर ड्रॉ कर दी क्योंकि ये मुझे काफ़ी ज़्यादा क्यूट भी लग रहा था। और फाइनल लुक कुछ इस तरह से आ रहा था, बट मेरे दिल ना ये ख़राब हो रहे थे।
तो अब इसकी शक्ल थोड़ी बहुत सुधर चुकी है और अभी सुबह भी हो चुकी है, क्योंकि ये वाला जो आपने पीछे वाला काम देखा ना, ये मैंने शाम को किया था और अभी सुबह की रोशनी अच्छी तरीके से आ भी रही है। तो अब मैं फिर से जुट चुकी हूँ कबाड़ से जुगाड़ बनाने में। तो पहले मुझे बोतल मिली, उस पर मैंने कुछ इस तरह से पेंट कर दिया। फिर छोटी बोतल मिली, उस पर भी पेंट कर दिया। ये पहले से कट थी, चलो अब आपको कट भी करके दिखा देती हूँ। सिंपली क्या करना है, बड़े चाकू की मदद से मैंने कुछ इस तरह से कट कर लिया और एक्यूरेट शेप देने के लिए मैंने कैंची की मदद से इसे इस तरह से कट कर लिया। अब ड्रेनेज होल्स भी तो निकालने हैं, इसीलिए चाकू की मदद से कुछ इस तरह से फोर्सफुली मैंने इस पर जब इस तरह से किया तो वही हमारे होल्स भी निकल आए। अब सब कुछ डन हो चुका है, तो चलिए अब प्यारा सा पेंट कर देते हैं। अब अभी आप सब सोच रहे होंगे कि क्या कर रहे हैं ये, मतलब क्या कर रही हूँ मैं कि एक ही पेंट हर किसी पॉट पे करे जा रही हूँ। तो भाई ये पेंट ना काफ़ी ज़्यादा you know वो होता है, यूज़फुल होता है और मतलब काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं बोल सकती हूँ। मतलब मेरा दिल नहीं करता यार कोई भी चीज़ वेस्ट करने का, इसीलिए जब तक एक चीज़ अच्छे से ख़त्म ना हो जाए उसे उसका मैं यूज़ करती ही रहती हूँ। इसीलिए मैंने सोचा कि यही कलर मैं हर किसी पे कर दूँगी। फिर शैम्पू की बोतल मिली, उसका सर काटा कुछ इस तरह से और फिर उस पर भी मैंने ग्रीन कलर कर दिया। अब मैंने सोच रही हूँ कि ना ये वाइट वाला पोर्शन रहने देती हूँ क्योंकि देखने में अच्छा लग रहा था, इसीलिए अपर पोर्शन पे और लोअर पोर्शन पे ग्रीन किया और बीच वाला पोर्शन एज it is रहने दिया। और ये भी बोतल सेम थी, मतलब कटी फटी थी, तो मैंने इसमें भी फिर फटाफट से ड्रेनेज होल्स निकाले कुछ इस तरह से चाकू की मदद से ही। ये चाकू एकदम बेस्ट है यार मेरे लिए, सारे काम कर दे कर देता है। और फिर फाइनल काम ये है कि हमने पेंट करना है। मतलब आप ये सोच लो कि अगर आपको शुरुआत करनी है ना zero budget से, मतलब पैसा नहीं खर्च करना है, तो क्या करना है आपने, घर में बेकार पड़ी हुई चीज़ें, बॉटल्स है, छोटे पॉट्स है, क्रीम के डिब्बे हैं, कुछ भी, शैम्पू की बोतल है, हार्पिक की बोतल है, कुछ भी मिलता है ना, उठाओ बस प्लांट लगाना शुरू कर दो। और फिर कुछ इसी तरह से मैंने और भी ज़्यादा बॉटल्स ढूंढी तो मुझे मेरे भाई के कमरे में मिली है ढेर सारी कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल, तो फटाफट से उठा के ले आई इनको भी सेम शेप्स के साथ अकॉर्डिंग कट किया। पहले मैं ना सिंपल ही पॉट्स बनाऊंगी क्योंकि अभी शुरुआत है ना मेरे ग्राउंड फ्लोर की। वैसे तो और भी शेप्स में बनाने आते हैं बट वो टाइम कंज्यूमिंग होगा ना। जब अच्छे से पॉट्स बन जाएंगे ज़्यादा मात्रा में तब थोड़े डिज़ाइनर पॉट्स बना दूंगी, बट फ़िलहाल मुझे इस तरह से ही ठीक लग रही है। और ये घी वाला डिब्बा था ना जो कि एक साइड से काफ़ी ज़्यादा ढल भी चुका था, तो मैंने इस पर भी इस तरह से पेंट कर दिया। और पेंट करने के बाद इसकी भी शक्ल थोड़ी बहुत सुंदर लगने लग पड़ी थी यार। तो मुझे अभी ना थोड़ी खुशी फील हो रही है कि और साथ में वो वाली यादें भी ताज़ा हो रही है जब मैंने अपनी terrace garden की इस तरह से अटपटे तरीके से शुरुआत की थी। सो फाइनली ये सब डन हो चुका है। अब मैं क्या करने वाली हूँ बताओ ज़रा। अब मेरे पास ना ये वाला जो डिब्बा देख रहे हैं ना ब्लैक कलर, एशियन पेंट वाला डिब्बा, इसका भी ना मैं पॉट बनाने वाली थी। तो मैंने सोचा चलो इसके पेंट को निकाल देती हूँ, क्योंकि ज़रा सी हवा लगती है ना इस पेंट को तो ये जम जाता है, क्योंकि ये ऑयल पेंट होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस सारे को निकाल दीजिए और इसका भी पॉट बना लीजिए। और जैसे मैंने चाकू की मदद से निकाला ना तो नीचे जो पेंट निकला वो एकदम हेल्दी था मतलब अच्छा था, वो जमा नहीं था। तो मैंने क्या किया फिर सारे पॉट्स उठाए, उनमें ब्लैक कलर से कुछ कुछ ड्रॉ करना शुरू कर दिया। सबसे पहले मैंने वो हार्ट शेप वाले इमोजी बनाया था ना, उस पर मैंने आउटलाइन कर दी और उसके जो मुँह था, तब मेरे पास ब्लैक कलर नहीं था, मैंने रेड से ही बना दिया था, वो देखने में अच्छा भी नहीं लग रहा था। फिर मैंने फटाफट से उठाया कलर और उसमें भी कर दिया। उसके बाद ये छोटे मोटे पॉट्स फिर जितने भी थे ना, इन पे मैंने इमोजी ड्रॉ करना शुरू कर दिया, लेस देन ग्रेटर देन और साथ में स्माइल। फिर इस पे मैंने कुछ इस तरह से आईज इसकी बंद है और एक स्माइली फेस बना दिया। और सच में कहूँ तो ये देखने में अब सुंदर लगने लगे थे। पहले मैंने आप सबको कहा कि मैंने सिंपल ही बनाने हैं, बट वही अब मौके पे चौका लगाना पड़ता है, क्योंकि अब पेंट तो मुझे मिल ही गया है ना, इसीलिए चीज़ वेस्ट थोड़ी ना करनी है यार। तो फिर वेस्ट भी नहीं हुई और सुंदर भी बनने लगी चीज़ें, तो मुझे क्या ही हर्ज होगा। तो इस तरह से मेरे पास, मेरे दिमाग में जितनी भी इमोजीज आए ना, सिंपल सिंपल से कुछ इस तरह से बना दी, क्योंकि ज़्यादा सुंदर वाले तो मैं बना नहीं सकती हूँ, बट जो भी बन सकता है मैं बना ही दूँगी। तो फिर हर एक पे मैं ड्रॉ कर रही हूँ और सेम मैंने किसी पे भी ड्रॉ नहीं किया है। किसी का मुंह आड़ा बना दिया, किसी का मुंह टेढ़ा बना दिया, क्योंकि सेम चीज़ मुझसे कभी बन भी नहीं सकती है <laughs> क्योंकि सेम चीज़ नहीं बनती है यार, मैं अभी इतनी परफेक्ट नहीं हूँ ना इसलिए। और फाइनली ये कुछ ऐसी मैंने इसकी दो आंखें भी लगा दी। पहले मैंने सोचा सिंपली इसकी आईब्रो ही बनानी है, फिर मैंने बोला ये देखने में कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, इसकी थोड़ी ना आईज़ बना देती हूँ। छोटे छोटे फिर डॉट लगाए, फिर छोटे से थोड़े वो बड़े हो गए। फिर उसके बाद ये हार्ट वाला इमोजी नहीं होता है, मतलब उसकी दो आईज़ होती हैं, एक लिप्स होते हैं और तीन हार्ट लगे होते हैं इस तरह से, वो मैंने बना दिया फिर इस तरह से, क्योंकि मेरे पास रेड कलर भी था और ब्लैक भी था। सौभाग्यवश दोनों चीज़ें जब हो तो मैंने कर दिया फिर काम। और बनाने के बाद ये देखिए कैसा लग रहा है। अब जल्दी से यार बता देना, क्योंकि टोटली दो दिन की मेहनत है और शाम की मेरी अभी एडिटिंग हो रही है, तो मुझे लग रहा है कि आप रात तक ये वीडियो देखोगे, तो इसीलिए कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। हाय, और बोलते बोलते मैं थक भी गई। और जब मैं ना ज़्यादा मतलब इस तरह से बोलती हूँ ना, तो मैं सोचती हूँ थोड़ा सा गाना रख दूँ, बट मेरे सब्सक्राइबर्स कहते हैं कि आप गाना मत रखा कीजिए। हाय भाई, करूँ तो करूँ क्या, मुझे तो समझ नहीं आता है, गाना ना रखूँ, बोलती रहूँ नॉन स्टॉप, बोलूँ भी क्या। मुझे देखो, मैं एक ही चीज़ शायद बार बार रिपीट कर रही हूँ और मुझे लग रहा है कि आप वीडियो स्किप कर दोगे। और देखो भाई, नया टॉपिक मिल गया मुझे बोलने को। मैंने बनाया है अब चश्मे वाले भैया जी, जो कि थोड़े ऐसे ही बने हैं, बट चलो यार अच्छा है तो ठीक है ये। चलो नेक्स्ट ट्राई करते हैं। अब इस पर ये स्टिंग वाली बोतल है, ठीक है, हम ट्रिप पे गए थे ना, तब पी थी, तब घर लेके आई थी मैं, तो फिर मैंने फेंकी नहीं कोई भी चीज़ वहाँ पे भी, तो इसलिए मैंने सब कुछ संभाल के घर ले आई और फाइनली ये काम में भी आ गई। तो मैंने कुछ इस तरह से इसका भी फेस बनाया, पर इसका मुंह ना कुछ ऐसा है कि वो सैड है, देखना आप, लग रहा है ना सैड, हाँ तो ये <laughs> इसी तरह से मैंने बना दिया। बट ये भी देखने में अच्छे लग रहे हैं, जब प्लांट्स लगाए ना तब और भी सुंदर लगेंगे ये, इसीलिए नेक्स्ट वीडियो वो भी देखना ना भूलें। हाय रब्बा। और उसके बाद फिर ये वाला कौन सा बनाया मैंने, मैं भी भूल गई, और मुझे देख के ही पता चलेगा। ये भी मुझे लग रहा है, हाँ ये मैंने बनाई थी क्यूट सी कैट, वो भी मैंने रेड कलर की मदद से बना दी थी। मैं ना कलर चेंज करने लगी थी ना इसका, तो मैंने ना वो ब्राउन सा कलर ऐड किया तो वो पता नहीं ऐसा कलर बन गया, मेहंदी वाला कलर, तो अच्छा लग रहा था। तो मैंने सोचा अब ना इस पर रेड वाला कर देती हूँ। सो फाइनली ये कुछ ऐसा लुक दे रही है जो कि देखने में क्यूट और सुंदर लग रही है। और चश्मे वाले भैया जी, मैंने कहा था ना मुझसे बिगड़ गए हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर से चश्मे वाले भैया जी ट्राई किए जाए। बट उससे पहले मैं सोच रही थी कि कैट ही बनाऊं, बट जब कैट बनाने लगी तब ये आप देख सकते हो जिग जैग मोशन है इसका, मतलब जिग जैग पैटर्न है इस डिब्बे का, तो नहीं बन रहा था। तो मैंने क्या किया, फटाफट से ब्लैक कलर उठाया और इस तरह से बड़ा सा चश्मा बनाया और दूसरी तरफ भी बड़ा सा चश्मा बनाया, उन दोनों को जॉइंट कर दिया और पीछे कुछ इस तरह से लंबे लंबे इसकी लाइंस निकाल दी। और फाइनली अब इसका लुक थोड़ी देर के बाद आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी मैं परफेक्ट बना रही हूँ इसे। और कुछ इस तरह से फिर मैंने कहा था ना, मैंने लाइंस लगा दी। और ये वाले भैया जी थोड़े देखने में सुंदर से लग रहे हैं, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स एवरीवन परफेक्ट। तो इसीलिए अभी मैंने सिर्फ एक बार बनाया और ये दूसरी बार, तो मेरी थोड़ी प्रैक्टिस होगी, तो इसीलिए ये थोड़ा सुंदर दिखने लगा है। अब बताओ अच्छा लग रहा है ना? तो इसी तरह से मैंने सारे ही पॉट्स ये तैयार किए। और सच कहो तो मैंने ना आप सबको अच्छे से दिखाने के लिए यहाँ पे खड़े होके बना रही हूँ, तो मेरी सच में आज पूरा दिन में ना बैंड ही बज गई है। सो फाइनली मैंने इसका फेस ड्रॉ करके इसका कार्य समाप्त कर दिया। अब, अब ये सब करने के बाद भी ना मेरा पेंट जो था वो बच गया है। अब मैं वही डायलॉग फिर से रिपीट करने वाली हूँ कि कुछ भी वेस्ट नहीं करना है, इसीलिए पोल दिखाई थोड़ा सा बेरंगीन तो पेंट उठाया और इस पे करना शुरू कर दिया। क्योंकि यार जब हम चीज़ें मतलब होता है ना कि हर एक चीज़ को मतलब जब बंदा खुद मेहनत करने लगता है ना तो उसका दिल नहीं करता है कि कुछ भी वेस्ट करे। और पे इसमें ना सिर्फ मेरा पेंट का खर्चा होगा, वो भी सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, इसीलिए आप हमेशा इसी तरह से अपना भी काम करते रहें।
फाइनली दोस्तों, ग्राउंड फ्लोर को गार्डन का लुक देने के लिए मैंने कबाड़ से ही, मतलब घर की बेकार सी चीजों से ही कुछ इस तरह से रंगीन और प्यारे से पॉट्स तैयार कर लिए हैं। ये जितने भी आप पॉट्स देख रहे हैं, इनको बनाने के लिए मैंने एक भी रुपया खर्च नहीं किया है। बस थोड़ी सी मेहनत और थोड़े से सब्र के साथ कुछ इस तरह से रंगीन से पॉट बनकर तैयार हो चुके हैं।
ये जितनी भी आप चीज़ें देख रहे हैं, इनका मैंने अभी पॉट बना दिया है। ये सारी ही मेरे घर में बेकार पड़ी हुई, जैसे कि आप सबने इनकी शक्ल पहले देखी थी, अब उससे बिल्कुल नई सी शक्ल इनकी बनकर तैयार हो चुकी और ये देखने में बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि ये कबाड़ में पड़े हुए थे। और अभी तो रुको, अभी तो हमने इनमें प्लांट्स भी लगाने हैं और प्लांट्स लगाने के बाद इसका रंग और भी ज्यादा निखरने वाला है, इसीलिए नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल भी ना भूलें। और जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि आपको इन पॉट्स में से सबसे सुंदर पॉट्स कौन सा लगा। मैंने ना मैक्सिमम पे इमोजी वाला लुक देने का ही, मैंने ना मैक्सिमम पॉट्स पे इमोजी वाले ही लुक दिए हैं। देखिए जैसे कि ये वाला इमोजी भी आपने देखा होगा और इसे बनाने में मुझे काफी ज्यादा समय लगा, क्योंकि कभी एक दिल सही बन रहा था तो दूसरा बिगड़ जा रहा था। इस तरह से टोटली आधे घंटे की लगातार मेहनत के बाद कुछ इस तरह का मुझे परफेक्ट रिजल्ट मिला। और उसके बाद ये सारी जो आप चिंगर पॉट देख रहे हैं ये तो मैंने अभी अभी बनाई और उसके बाद फिर ये छोटे मोटे पॉट्स भी मैंने कुछ इसी तरह से तैयार कर लिए।
तो दोस्तों आज कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूल, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगी है इस काम में और अगर आप सपोर्ट करोगे तभी मैं अपने ग्राउंड फ्लोर को गार्डन का लुक दे पाऊंगी, इसीलिए कमेंट ज़रूर कर दे। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे।